Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है और चल रही है क्लास प्रायिकता कक्षा बारहवीं माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल। तो इसके पहले की क्लास में हमने काफ़ी सारे कंसेप्ट आपको बताए थे, स्पेशली हमने आपको प्रतिबंधी प्रायिकता के बारे में बताया था। तो आज की क्लासेस में सिलेबस को और आगे बढ़ाएँगे, देखते हैं आज की क्लास में क्या है। ओके, तो देखिए कुछ क्वेश्चंस के से शुरुआत की जाए आज की क्लास को, तो देखते हैं कुछ क्वेश्चंस किस तरीके के क्वेश्चन है। पिछली क्लास में आपको याद करिए मैंने क्या फार्मूले बताए थे। मैंने आपको पहला पहला फार्मूला बताया था कि P A by B that is equal to P A intersection B upon P B, okay, प्रतिबंधी प्रायिकता, और P B upon A that is equal to P A intersection B upon कितना, पी ए। तो इन दो फॉर्मूलों के आधार पर यदि आपको यहाँ बात की जाए कि पी ए अपॉन बी कितना है और पी बी अपॉन ए कितना है और पी ए यूनियन बी फिर निकालने को आपसे बोला जा रहा है, okay, P A union B आपको निकालने को बोला जा रहा है। तो पी ए यूनियन बी के लिए कौन सा फॉर्मूला लगेगा? ये तो पिछली क्लास का फॉर्मूला है पी ए यूनियन बी का, और ये क्या हुआ करता है मैं एक बार आपके लिए लिख देता हूँ। P A union B equal to probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. ये हुआ करता है probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B. ये तो ये फॉर्मूले से इसको आप सॉल्व कर लीजिए। आइए देखते हैं पी ए यूनियन बी का फॉर्मूला कैसे लगा हुआ है। तो पी ए यूनियन बी, ये देखिए P A union B equal to P A plus P B minus P A intersection B, इस फॉर्मूले से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। बोलो क्लियर है बेटा? चलिए अगला सवाल देखते हैं। दस बच्चों के समूह में से छह लड़के और चार लड़कियाँ हैं। तीन लड़के तीन लड़के तीन बच्चे यदृच्छाएं चुने जाते हैं। प्रायिकता ज्ञात करनी है आपको कि कोई भी लड़की ना रखता हो, कोई भी लड़की ना रखता हो। देखिए इंपॉर्टेंट बात क्या है, टोटल बच्चे सबसे पहले काउंट करिए। तो टोटल बच्चे कितने हैं, छह प्लस चार, छह प्लस चार इक्वल टू कितना, दस। और दस में से कितने चुने जाते हैं, तीन, मतलब अपॉन में कितना आएगा आपके पास। प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, P A equal to N A upon N S. Okay, वांछित बिंदु बटे कुल बिंदु। तो आपके पास वांछित बिंदु कितने निकालने हैं, देखिए वांछित बिंदु जो, जो होंगे सो होंगे। तो सबसे पहले 10 में से तीन बच्चों का चुनाव करना है, क्योंकि देखिए तीन बच्चे, तो 10 में से तीन बच्चे तो नीचे आ जाएगा। अब ऊपर कितना आएगा, देखिए ऊपर क्या कह रहा है, कोई लड़की नहीं रखती हो, मतलब सारे के सारे क्या होंगे, लड़के। तो लड़के कितने हैं, छह, और छह में से तीन लड़के चुनने के तरीके कितने हो जाएँगे, सिक्स सी थ्री। तो आंसर कितना बनेगा, six C three divided by twenty C three. तो कितना बनेगा, six C three divide by twenty C three. Solve करते बनता है श्री कि इसको बताया जाए कैसे सॉल्व करते हैं कॉम्बिनेशन।
यस सर।
बनता है ना? Six C three divide by twenty C three तो ऊपर से ऊपर से भी तीन कम तो ऊपर से तीन कम करोगे तो छः गुणे पाँच गुणे चार, और नीचे से भी तीन कम तो तीन गुणे दो गुणे एक, इधर से भी तीन कम तो बीस गुणे उन्नीस गुणे अठारह, और इधर से भी तीन कम तो तीन गुणे दो गुणे एक, जिसको हम फाइनली तीन दो एक को तीन दो एक से फाइनली कैंसिल कर देंगे तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा? एक बटे छः। पहला हो गया। दूसरा, कम से कम एक लड़की हो, कम से कम एक लड़की हो तो देखिए कम से कम एक लड़की हो और चार लड़कियाँ हैं तो यहाँ पर कितने केस बनेंगे? कम से कम एक लड़की हो तो देखिए भाई एक लड़की के लिए कितने केस बनेंगे? तीन लोग को चुनना है तो जब आपके पास एक गर्ल है तो दो बॉय हो जाएँगे, ठीक है ना? फिर दो गर्ल हो जाएँगी, दो गर्ल हो जाएँगी तो कितने बॉय हो जाएँगे? दो गर्ल होने पर आपके पास में वन बॉय हो जाएँगे, ओके। और अगर आपके पास में तीनों गर्ल हैं, तीनों गर्ल हैं तो आपके पास में कितने हो जाएँगे? ज़ीरो बॉय। चलिए अब इनको मिला करके टोटल पेयर्स आपको बनाने हैं। तो सबसे पहले एक लड़की का चुनाव करना है आपको। तो टोटल लड़कियाँ कितनी हैं आपके पास में? टोटल लड़कियाँ आपके पास में कितनी हैं? छह लड़के और चार लड़कियाँ। एक मिनट, ओके। तो देखिए यहाँ पे टोटल तीन वेज बनाने हैं, जिसमें कह रहा है कम से कम एक लड़की हो। तो कम से कम एक लड़की के लिए देखो, एक लड़की हो सकती है तो दो लड़के होंगे, दो लड़कियाँ होंगी तो एक लड़का होगा, और तीन लड़कियाँ होंगी तो कितने लड़के? ज़ीरो लड़के। क्योंकि कम से कम एक लड़की की बात की गई है तो कम से कम एक लड़की है तो एक लड़की भी ले सकते हैं, दो लड़की ले सकते हैं, तीन लड़की भी ले सकते हैं। अब आप कहोगे सर चार क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि चार इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि चुनना ही तीन बच्चों को है, और जब तीन बच्चे चुने जाने हैं तो चार लड़कियाँ कैसे ले लोगे? बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes
चलिए अब इनके कॉम्बिनेशंस बना लीजिए। तो वन गर्ल, टोटल कितनी लड़कियाँ हैं? चार लड़कियाँ हैं और छह लड़के हैं। तो चार लड़कियाँ देखिए, लड़कियाँ कितनी, एक लेनी है वन गर्ल, तो four C one multiply by छह लड़के हैं ना, छह लड़के हैं तो सिक्स सी टू, ये हो गया पहला। तो देखिए four C one multiply by six C two, एक ये हो जाएगा। दूसरा क्या हो जाएगा? एक लड़की दो लड़के, एक लड़की और दो लड़का, तो यहाँ पे देखिए फोर सी टू और मल्टीप्लाई बाई कितना, सिक्स सी वन, तो ये हो गया देखिए four C two multiply by six C one, ये कितने हो गए थर्टी सिक्स केस। और तीसरा क्या है, तीनों लड़की, तो तीनों लड़की के कितने तरीके होंगे, फोर सी थ्री, और कोई भी लड़का नहीं तो फोर सी थ्री कितना आ गया, फोर। और इस तरीके से इसको टोटल ऐड कर दीजिए, और टोटल ऐड करने के बाद किससे डिवाइड कर दीजिए आप, टोटल ऐड करने के बाद आप डिवाइड कर दीजिए किससे, यहाँ पे लास्ट में अपन ने क्या लिखा था, ट्वेंटी टेन सी थ्री ना, ट्वेंटी सी थ्री कहाँ से आ गया, छह लड़के और चार लड़कियाँ भाई, यहाँ पे मैंने ट्वेंटी क्यों लिख दिया, ट्वेंटी तो है ही नहीं है, दस बच्चों के एक समूह है ना, हाँ तो दस सी थ्री लिखना था, देखिए यहाँ पे गलती हो गई मुझसे, तो यहाँ पे टेन सी थ्री होगा भाई, बच्चे तो टोटल दस ही हैं, बीस कहाँ से आ गए, तो यहाँ पे टेन सी थ्री आएगा। ओके, क्लियर है?
Yes sir.
हम्म तो इस तरीके से यहाँ पे टेन सी थ्री कर लो, तो इसको सॉल्व करोगे तो इसको भी मैं सुधार देता हूँ। यहाँ पे मिस्टेक हो गई यहाँ पे भाई। तो देखिए कैसे होगा ये, ये अपने पास में नीचे क्या रखना है, टेन सी थ्री मतलब ten into nine into eight, और नीचे कितना हो जाएगा three into two into one. Done. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा नहीं बना बेटा, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि क्वेश्चन नंबर सात?
सात।
ओके, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। चलिए इसको सेपरेट करके देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात को। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है, ये आपके सामने क्वेश्चन नंबर सात है। कह रहा है गणित का एक प्रश्न तीन विद्यार्थियों को हल करने के लिए दिया गया है। ओके, गणित का एक जो प्रश्न है वो तीन विद्यार्थियों को हल करने के लिए दिया गया है और उसके हल करने की प्रायिकता एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे चार है। ओके, तीन विद्यार्थियों के हल करने की प्रायिकता क्या है, एक बटे दो, एक बटे तीन और एक बटे चार। मतलब पहला विद्यार्थी ए हल कर ले, इसकी प्रायिकता कितनी है, एक बटे दो है। दूसरा विद्यार्थी बी हल कर ले, इसकी प्रायिकता कितनी है, इसकी प्रायिकता है एक बटे तीन। और तीसरा विद्यार्थी जो है सी नाम है जिसका, वो हल कर ले, उसकी प्रायिकता कितना है, एक बटे चार। ठीक है ना, तीनों तीनों विद्यार्थियों के हल करने की अलग अलग प्रायिकता निकाल ली। अब क्या निकालना है, यदि वे सभी हल करने का प्रयत्न करें तो किसी तो किसी एक के प्रश्न हल किए जाने की प्रायिकता क्या होगी। ओके, किसी एक के मतलब कोई एक हल कर ले, उसकी हल किए जाने की प्रायिकता क्या होगी। तो बच्चों सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले आप निकाल लो पी के ए, पी ए के द्वारा हल ना किए जाने की प्रायिकता। तो one minus one by two equal to कितना आ गया, वन बाई टू। फिर बी के द्वारा हल ना किए जाने की प्रायिकता कितनी होगी, one minus one by three that is equal to two by three. और सी के द्वारा हल ना किए जाने की प्रायिकता निकाल लो भाई साहब, तो one minus one by four equal to कितना हो गया, थ्री बाई फोर। बोलिए यहाँ तक क्लियर है।
Yes sir.
अब कह रहा है प्रायिकता निकालना है कोई एक हल कर पाए, कोई एक हल कर पाए। ओके, कोई एक हल कर पाए तो भाई यहाँ पर तीन रास्ते हो सकते हैं। देखिए कैसे, या तो ए हल कर लेगा, बी हल नहीं कर पाएगा और सी भी हल नहीं कर पाएगा। देखो इसमें से ए ने हल कर लिया, ओके, तो ये एक चॉइस हो गई। दूसरी चॉइस क्या बनेगी, दूसरी चॉइस बनेगी कि ए ने हल नहीं कर पाया बट बी ने हल कर लिया, ओके, पी बी, और सी भी हल नहीं कर पाया इंटू पी सी बार। या एक चॉइस बनेगी ए भी हल नहीं कर पाया, बी भी हल नहीं कर पाया और सी ने हल कर लिया, तो ये चॉइस बन गई। बताइए क्लियर है कि नहीं है?
अब तीनों की वैल्यू रख दीजिए और आंसर निकाल लीजिए। तो पी ए कितना है देखिए, पी ए है वन बाई टू, तो वन बाई टू ए ने हल कर लिया, बी हल नहीं कर पाया तो यहाँ पे कितना आएगा टू बाई थ्री, सी भी हल नहीं कर पाया तो कितना आएगा थ्री बाई फोर। बेटा बीच में मल्टीप्लाई रखना है, थ्री बाई फोर। ओके, ये पहला जोड़ा बन गया, कहाँ से कहाँ तक का, यहाँ तक का। फिर इसके बाद में plus P A bar, A हल नहीं कर पाया वन बाई टू, बी हल कर लिया है तो वन बाई थ्री, और सी हल नहीं कर पाया है तो three by four. Okay, then इसके बाद में ए हल नहीं कर पाया तो वन बाई टू, बी हल नहीं कर पाया तो टू बाई थ्री, और पर सी हल कर लिया है तो सी के हल करने की प्रायिकता कितनी है, एक बटे चार। तो इस तरीके से इसको हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देख लेते हैं। यस, तो यहाँ पर हाँ देखिए, यहाँ पर ये क्वेश्चन का आंसर इन लोगों ने गलत किया है। तो किसी एक के, क्या कह रहा है, तो किसी एक के प्रश्न के हल किए जाने की प्रायिकता, किसी एक के, तो यहाँ पर इन लोगों ने जो प्रायिकता निकाली है ये प्रश्न के हल किए जाने की प्रायिकता निकाली है, किसी एक के की नहीं निकाली है। तो ये जो सोल्यूशन है ये गलत दिया है यहाँ पर। ओके, ये बिल्कुल गलत दिया गया है। ये मालूम इसका सवाल क्या होना चाहिए था, इसका सवाल होना चाहिए था कि प्रश्न के हल हो जाने की प्रायिकता बताओ, फिर चाहे वो ए कर ले, चाहे वो बी कर ले, चाहे वो सी कर ले। तो प्रश्न के हल होने की प्रायिकता यहाँ पर निकाली गई है, है ना। तो ये क्वेश्चन का जो आंसर है यहाँ पर जो लिखा है वो गलत है। आपको जो मैंने ये बताया है ये वाला करेक्ट आंसर सही है। ये क्वेश्चन क्या है, तो यदि वे सॉल्व करने का प्रयत्न करें तो किसी एक के प्रश्न हल किए जाने की प्रायिकता, मतलब कोई एक हल कर पाएगा, बाकी के दो नहीं कर पाएँगे। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
Okay, तो ये हो गया। हाँ, अगर आपको यदि इस प्रश्न को चेंज करना है तो मैं इसको चेंज करवा के भी सिखाई देता हूँ। देखिए, है ना, इसको चेंज करने का, इसको चेंज करके लिख लीजिए। ये तो प्रश्न था अपना, मैं इसको ले चलता हूँ। जो प्रश्न आपकी किताब में दिया गया वो ये होना चाहिए था दरअसल। ओके, तो प्रश्न के नीचे मैं प्रश्न लिखे देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ। क्या बनेगा प्रश्न, देखिए, यदि यदि ए की प्रायिकता ए के द्वारा हल किए जाने की प्रायिकता एक बटे दो है, एक बटे दो है, बी के द्वारा हल किए जाने की प्रायिकता एक बटे तीन है, और सी के द्वारा हल किए जाने की प्रायिकता कितनी है, एक बटे चार है, एक बटे चार है। तो यदि वो इन तीनों को, तीनों प्रश्नों को हल करने का प्रयास करें तो प्रश्न के हल हो जाने की प्रायिकता ज्ञात करो। तो प्रश्न के हल किए जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। प्रश्न के हल किए जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यस, यहाँ पे प्रश्न का हल होना है, प्रश्न का हल होना है। तो भाई देखो प्रोबेबिलिटी निकालनी है प्रश्न का हल होना, ओके। तो इसको ऐसे तुम समझो, मैं उत्तर दूसरे कलर से कर रहा हूं, यहाँ पे येलो कलर से उत्तर करूंगा। तो प्रायिकता प्रश्न का हल हो जाना, प्रश्न का हल हो जाना, हो जाना इक्वल टू वन माइनस प्रश्न का हल ना होना, वन माइनस प्रश्न का हल ना होना, प्रश्न का हल ना होना। अगर आप एक में से ना होने के केस हटा दोगे, अगर एक में से आप अनहोनी हटा दोगे तो आपके पास हो जाने की प्रायिकता आ जाएगी। तो वन माइनस प्रश्न का हल ना होना मतलब ना तो ए कर पाए, ना तो बी कर पाए और ना तो सी कर पाए, ना तो ए हल कर पाए, ना तो बी हल कर पाए और ना तो सी हल कर पाए। तो कैसे लिखोगे इसको? That is equal to one minus P A bar, A ने हल नहीं कर पाया, बी की बारी आई तो बी भी फेल हो गया और सी की बारी आई तो सी भी फेल हो गया, तो तीनों फेल हो गए। तो प्रोबेबिलिटी कितनी निकलेगी? वन माइनस। अब पी ए बार निकालो भाई, पी ए कितना है? वन बाई टू है, तो पी ए बार कितना निकलेगा? One minus one by two मतलब one by two. P B bar कितना निकलेगा? One minus one by three मतलब कि टू बाई थ्री। और पी सी बार कितना निकलेगा? One minus one by four that is equal to three by four. अब इसको हल कर लीजिए, जो आपका आंसर आएगा वही इसकी वैल्यू होगी करेक्ट। ओके, तो ये आपका पास सवाल जो था ये देख लीजिए, वन माइनस, देखिए तो हल साथ साथ तीनों के द्वारा हल किए जाने की प्रायिकता एक बटे दो, दो बटे तीन, तीन बटे चार, और इसको ए माइनस कर दिया तो आंसर कितना आएगा? तीन बटे चार आ जाएगा आंसर। इसको देख लीजिए, मैं आपके लिए मैं हल कर देता हूँ। दो से दो कैंसिल, तीन से तीन कैंसिल, तो कितना बचा? One minus one by four, answer कितना आ गया? थ्री बाई फोर। तो ये है क्या? ये है उस प्रश्न के हल किए जाने की प्रायिकता, मतलब प्रश्न हल हो जाए, चाहे वो ए हल कर दे, चाहे वो बी हल कर दे, चाहे वो सी हल कर दे, चाहे तीनों मिलकर के कर दें या दो करे एक ना करे, कुल मिला के प्रश्न हल हो जाए। तो यहाँ पर सवाल आपको जो था, सवाल थोड़ा सा चेंज कर लीजिए। यहाँ पे, यहाँ पे सवाल क्या था? तो प्रश्न एक के नहीं तो प्रश्न के हल किए जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ये होगा सवाल जिसका उत्तर दिया है। बोलो भाई, क्लियर है बच्चों?
Yes sir.
ओके, और कौन सा डाउट है?
हो गया।
तो आज की क्लास में बस हम इतना ही, यहीं पर इतने ही क्वेश्चन लेने वाले हैं। ओके, बाकी कल करेंगे क्लास में, कल हमको बेस थ्योरम पढ़नी है, तो कल की क्लास में जरूर आप लोग शामिल रहिएगा। आज के लिए यहीं पर इजाजत दीजिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।